नमस्कार साथियों, आज हम बात कर लेते हैं भाई अमेरिका जाने वाले लोगों के लिए। जी हाँ साथियों, अमेरिका जाने वाले लोगों की बहुत भाई चाहत होती है कि वो हम जाएं। ज़्यादातर आईआईटी जो किए हुए हैं उन्हीं के लिए ज़्यादातर ये चांसेस बन जाते हैं। बाकी जो छोटी कैटेगरी के उनके सपने ज़्यादा बड़े होते हैं, एजेंटों के चक्कर में आ जाते हैं, लेकिन उनका कुछ हो नहीं पाता, वो अलग इश्यू हो जाता है। लेकिन जो स्किल्ड हैं, जिनके पास योग्यता है, क्वालिटी है, उनके लिए भी मार पड़ने वाली है। क्योंकि ट्रंप, आपने पता है ट्रंप, नमस्ते ट्रंप महाराज जो बड़े आ, मतलब एक तरह से मैं तो इसको साइको बोलता हूँ भाई, ये साइको टाइप का बंदा है जो एक तरफ इंडिया की बड़ाई कर देता है, दूसरी तरफ उसकी बुराई भी कर देता है। इसने जब से ये 2016 से मेरे साहब आया, कितना टाइम 2016 से 15 से इसका ये इसकी सरकार बनी है, तब से ये जो मैं बता दूं, इसका सीधा सीधा मकसद ये है कि ये अभी आपको पता है अमेरिका में चुनाव होने वाले हैं, तो इसका सीधा टारगेट ये है कि अमेरिकी वोटर्स को अपनी तरफ आकर्षित करना कि वह हमने एच बी वन वीज़ा पे रोक लगा दी है, बाहर के लोग कम आएंगे, इंडियन अमेरिकी लोगों को जॉब मिलेगा। इसका फंडा ये है। इससे इंडियन लोगों को कितना नुकसान होगा आइए जानते हैं पूरी वीडियो के माध्यम से। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक शेयर करें, चैनल सब्सक्राइब करके बेल आइकन ऑन कर लें भाई, फेसबुक पेज वाले पेज को फॉलो करके रखें ताकि आपको गल्फ कंट्री से रिलेटेड से इन्फॉर्मेशन मिलती रहे। तो चलिए शुरुआत कर लेते हैं। डोनाल्ड ट्रंप ने चुनाव से पहले एच बी वन वीज़ा के जो नियम थे वो सख्त कर दिए। जी हाँ, भारत के IT professional पर इसका सीधा सीधा इफेक्ट पड़ेगा। इसका सीधा सीधा रीजन है कि एक तिहाई वीज़ा कम मिलेंगे। जी हाँ साथियों, एक तिहाई, ये चार तिहाई होते हैं, एक तिहाई वीज़ा कम मिलेंगे, सबसे ज़्यादा इंडिया पे असर पड़ेगा। इसके आंकड़ों से हम बात करें तो क्योंकि फैसले का 70% ये जो वीज़ा है वो 70% वीज़ा इंडियन लोगों को ही मिलता है, इंडियन लोग ही सबसे ज़्यादा अप्लाई करते हैं। डिपार्टमेंट ऑफ होमलैंड सिक्योरिटी के कार्यकारी उप सचिव केन कुकसेलिनी ने कहा कि जिन लोगों ने H-1B visa के लिए आवेदन किया है उनको इस एक तिहाई नियम के तहत वीज़ा नहीं मिल सकेगा। जी हाँ साथियों, नए जो आवेदन हुए हैं उनमें ये वीज़ा छंट जाएंगे। वेतन में भी चेंजिंग होगा, जो वेतन बढ़ोतरी की इसमें संभावनाएं चल रही है कि वहाँ पे जो अमेरिका में जो जॉब USA में जॉब कर रहे हैं एच बी वन में, उनमें सैलरी में बढ़ोतरी होगी। D A D A H S S का एच बी वन संशोधन भी 60 दिनों के अंदर लागू हो जाएगा। जी, इस संशोधन से सीधा सीधा इफेक्ट पड़ेगा। अगर आपको कंपनी का USA में आपका कंपनी के साथ कॉन्टेक्ट खत्म हो चुका है, आपका कुछ भी आपको रीजन से कंपनी से आपको आउट होना पड़ा है जॉब से, तो 60 दिन बचेंगे आपके पास अमेरिका में रहने के लिए। अगर 60 दिन में आपने दूसरा जॉब नहीं ढूंढा आपका, तो आपको फिर अमेरिका छोड़ना पड़ सकता है इस संशोधन के तहत। भारतीयों के लिए ये मौके घटने वाले का सौदा साबित होगा। पिछले साल अगर एच बी वन वीजा की बात करें, लगभग ढाई लाख, दो लाख पचास हजार लोगों ने आवेदन किए थे इस वीजा के लिए, जिनमें से एक लाख चौरासी हजार लोग इंडियन थे आवेदन करने वाले। यह संख्या 2016 के मुकाबले 25% कम है, यानी 2016 में बहुत ज़्यादा था। लेकिन ये ट्रंप महाराज आने के बाद लोगों की रुचि कम हो गई अमेरिका के, क्योंकि वीज़ा पेंडिंग है।
लोगों को वीज़ा अप्रूवल नहीं मिल पा रहे हैं, एच बी वन वीज़ा लोगों के पेंडिंग पड़े हैं। अगर अब ये संख्या घट जाती है एक तिहाई, तो ज़्यादा नुकसान सबसे ज़्यादा भारतीयों को होगा, क्योंकि ढाई लाख लोगों में से पौने पौने दो यानी एक लाख पिचासी हजार लोग सिर्फ इंडियन है अप्लाई करने वाले, तो नुकसान सीधी सी बात है भाई इंडियन लोगों को होने वाला है। ट्रंप 2016 में राष्ट्रपति बने थे, तब से एच बी वन वीज़ा पे संकट जो नियमों में लगातार सख्ती बढ़ती जा रही है। जी हाँ, सेकंड बात कर लेते हैं, नागरिकता पाना भी मुश्किल हो जाएगा, क्योंकि आमूमन देखा जाए तो अमेरिका अभी हर साल लगभग पिचासी हजार एच बी वन वीजा वालों को नागरिकता देता है, वीजा देता है, H वन बी वीजा जारी करता है। जी हाँ, इसमें से ज्यादातर लोग पांच साल के अंदर, पांच साल के बाद में अमेरिकी नागरिकता हासिल कर लेते हैं, यानी ग्रीन कार्ड हासिल कर लेते हैं। अगर जब वीजा ही कम मिलेंगे तो नागरिकता मिलने का सवाल ही पैदा नहीं होगा। और अगर एवरेज देखा जाए तो लगभग तीन लाख पचास हजार इंडियन लोगों के वहाँ पे जो आई I T job वगैरह जो लोग कर रहे हैं, उनके वहाँ नागरिकता के जो एप्लीकेशन फॉर्म है वो पेंडिंग पड़े हैं, यानी साढ़े तीन लाख लोग अभी अमेरिका में पेंडिंग में चल रहे हैं नागरिकता लेने वाले। इससे एक नुकसान और हो जाएगा कि इंडिया में जो आईआईटी करने वाली जो प्रोफेशनल कंपनी है उनको लॉस होगा, क्योंकि अगर वहाँ वीज़ा नहीं मिलेंगे तो लोग फिर ये कोर्स नहीं करना चाहेंगे। सीधी सी बात है, लोगों का टारगेट फिक्स होता है, ये कोर्स करेंगे USA में जाके सेटल हो जाएंगे। अगर वहाँ वीज़ा नहीं मिलेगा तो फिर लोग दूसरे सेक्टर में जाना पसंद करेंगे। अमेरिका में अगर देखा जाए तो पंद्रह परसेंट वीज़ा में से पंद्रह प्रतिशत लोग टीसीएस, इन्फोसिस और विप्रो में नौकरियां करते हैं, जो USA की टॉप जो ब्रांड कंपनी है उनमें जॉब करते हैं। श्रम नियमों में बदलाव में सैलरी में बढ़ोतरी होगी। जी हाँ, सैलरी बढ़ाना भी इसमें प्रस्तावित है, इसलिए उन कंपनियों H वन बी वीजा के माध्यम से कस्टमर की साइड पर काम करवाना महंगा हो जाएगा। अमेरिका में काम कर रही 50 से ज्यादा भारतीय कंपनियों को H वन बी वीजा के तहत ही कर्मचारी रखती हैं। जी हाँ साथियों, इंडियन जो वहाँ पे कंपनियां हैं वो H B H one B visa के तहत ही कर्मचारियों को जॉब पर रखती हैं। लेकिन ट्रंप को इसमें स्वार्थ क्या है? ट्रंप का स्वार्थ सीधा सा है। ट्रंप ने बार बार चिल्ला चिल्ला के बोलता है वो कि ये एच एच वन वीज़ा में कंट्रोल करने से ज़्यादा वीज़ा देने की वजह से पाँच लाख अमेरिकन लोगों को वहाँ पे जॉब नहीं मिल पाया, क्योंकि इनकी जगह दूसरी कंट्री के लोगों ने ले ली, सीधा सीधा इंडिया के लोगों ने ले ली, क्योंकि वीज़ा मिल गए वहाँ पे जॉब कर रहे हैं तो अमेरिकन लोगों को जॉब नहीं मिला और वो वहाँ पे सस्ती थोड़ी सैलरी में जॉब पे मिल जाता है, तो वो उनका टारगेट है कि इन पे सख्ती करेंगे तो इंडियन लोगों को जॉब मिलेगा, तो इंडियन लोग खुश हो, ए, इनको सख्ती करेंगे तो अमेरिकन लोगों को जॉब मिलेगा, तो अमेरिकन लोग अगर ये हम करते हैं तो अमेरिकन लोग हमें वोट देते हैं। बस सिर्फ वोट की राजनीति है, बाकी मुझे नहीं लगता ट्रंप का ये फांसा फिट होने वाला है, मुझे लगता है ये फेल ही होगा। बस ये जानकारी देनी थी साथियों। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक शेयर करें, चैनल सब्सक्राइब कर लें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में जल्दी। जय हिंद, जय भारत।